इसके पहले हम लोग ने सीरीज रेजनेंस और पहले बहुत अच्छे से पढ़ रखा है अब यहां पर कोश्चिन में क्या पूछा गया है ध्यान दिजेगा अगर मैं यहां पर स्रीज या फिर पहले किसे के बारें बात करता हूँ तो impedance या फिर admittance जो होगा वो purely resistive होगा ठीक है ना इस बात को ध्यान रखीगा इसका मतलब क्या है अगर मैं impedance या फिर admittance निकालता हूँ तो उसका जो imaginary part होना चीए that should be equal to 0 अगर imaginary part आपका 0 हो रहा है इसका मतलब यह है कि वहाँ पर सिर्फ आपके बास real part बचा हुआ है that will consume the active power it means that you have only the resistive element present in that circuit ठीक है तो यहाँ पर हम देखते हैं यहाँ पर क्या पुझा कि find the z input input आपको impedance निकालना है omega not निकालना quality factor निकालना है और delta omega का मतलब bandwidth निकालना है इस एक कोशन में बहुत साइज यह इंक्लूइड है यहाँ पर जो circuit आपके पास इस तरह से गिवन है resistance, capacitance और inductance की value आपको जो गिवन है और यहाँ पर पूछा हूँ है z input impedance, omega not that is the resonant frequency, quality factor and the bandwidth ठीक है तो यहाँ पर कैसे हम लोग जो find out करेंगे बहुत ही simple है सबसे पहले आप मुझको यह बताए यह, what is this this is called as a dependent source whose value of VC is depend upon the voltage across this capacitor ठीक है clear, कोई दिक्कत नहीं है मैंने यहाँ की current को IS बोल दिया IS का मतलब क्या है IS is equal to 0.04 times of VC ठीक है, clear है अब एक बात मुझको यह बताए कि अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि what is the VC अगर मैं आपसे पूछता हूँ VC यहाँ पर क्या होगा तो आपको पता है कि जब यह current यहाँ पर जाएगी across the capacitor तो capacitance का जो reactance होगा into that current होगा that will be called as the voltage across that capacitor इसका मतलब क्या है अगर मैं यहाँ पर VC को लिखता हूँ तो VC is equal to कितना हो जाएगा I इसका मतलब क्या है मैं यहाँ पर VC को लिखता हूँ VC will be equal to I upon j omega c अब मैं इसको यहाँ पर replace कर सकता हूँ बहुत सिंपल है यह VC को मैं यहाँ पर replace कर सकता हूँ अगर मैं यह वाली VC को यहाँ पर replace कर दे it means that यहाँ पर आपको IS formation होगा that will be equal to is will be equal to कितना हो जागा 0.04 into i divide by j times of omega into c ठीक है बात क्लियर है अब एक बात बताईए why we are going with that ध्यां समझेगा हम लोगो क्या करना है basically यह circuit में हमको total impedance की value को find out करना है when we will be able to find out the impedance then only we can find out the value of the resonant frequency bandwidth and as well as as well as quality factor ठीक है तो यहां पर दखेगा सबसे पहले मुझको यहां पर जो इसको इस तरह से break करना है कैसे भी करके मुझको यहां पर total impedance की value मिल जाए and for that purpose हमको इसको जो एक simple circuit में जो convert करना है तो यहां पर मैं देखता हूँ कि यहां पर आपके पास because of the presence of this dependent source यहां पर आपका RLC आप इसको जो डिरेक्टर नहीं बोल सकते हैं तो इसलिए मैं यहां पर RLC circuit में पहले इसको जो फॉर्मिशन करूंगा then only we will go for the formulas so that we can determine what is asked in the question तो यहां पर दखेगा आपको IS की value मिल गई है कितनी मिलके 0.04 I upon omega C तो यह बात मुझको यह बताइए what is the current flowing across this register that is the current IR अगर मैंने यहां पर इसको IR बोल दिया तो आप मुझको यह बताइए कि what is the value of the IR so you can easily determine IR will be equal to कितना हो जाएगा यहां पर मैं जो है KCL लगा दूँगा तो I minus of that will be equal to I minus of 0.04 I upon J omega C ठीक है यह आपको क्या मिल गया IR मिल गया अब मैं इस वाले loop में पूरा घूम सकता हूँ इस वाले loop में मैं पूरा घूम सकता हूँ और मैं यहां पर KVL को बहुत ही easily लगा सकता हूँ ठीक है V will be equal to I into XL is equal to क्या अतना होता है J into omega L होता है और VC VC is equal to कितना हो जाएगा यह आपका I upon J omega C हो जाएगा ठीक है और इसके across क्या जाएगा IR into R ठीक है बात क्लियर है अब मैं यहां से इस चीज़े को remove कर देता हूँ चीज़े थोड़ी सी आपको clear हो जाएगा यह हट गया यह हट गया ठीक है आचा आप देखिएगा यहां पर आपके पास एक्वेशन जो form हो गया है ठीक है नाओ for determining the impedance you have to you have to calculate the impedance with the help of the formula V upon I because we know that if the circuit has the voltage V and circuit has the current I it means that V upon I will determine the impedance of that circuit it is the supplied voltage and it is the supplied current V upon I is called as the impedance of the circuit तो यहां पर अगर आपको circuit का impedance निकालना है तो मैं यहां पर अगर देखता हूँ तो यहां पर आपको IR का टर्मा रहा है that is the mainly the problem ठीक है तो मतलब क्या है मैं यहां पर IR को replace करूँगा तो IR को मैं replace कैसे कर सकता हूँ I minus of कितना है था I minus of 0.04 into I by J omega C ठीक है यह मेरा IR गया था मतलब IR is equal to I minus of 0.04 upon J omega C ठीक है यहां पर मुझको यह मिल गया था तो मैंने यहां पर इसको लागर कर जो replace कर दिया तो मुझको V is equal to कितना मिल गया I into J omega L मिल गया और plus 1 by J omega C मिल गया बात क्लियर है और plus यहां पर देखिए जब मैं इसको जो है यहां पर multiply करूँगा तो यहां पर एक आपका जो है I into R आएगा सिंबल सी बात है यहां पर अगर इसको आप जो replace करेंगे तो I into R होगा और एक बार आपका इससे जो है multiply होगा इसका मतलब क्या है यहां पर अगर आप जो I common कर लेंगे तो आपके पास सिर्फ R बचेगा फस्ट वाले में और सेकेंड वाले में आपके पास कितना बचेगा 0.04 into R by J omega C ठीक है तो यहां पर आपको जो इस तरह के formation जो हो जाएंगे तो अगर आप यहां पर जो V by I करेंगे तो आपको यहां पर फाइनली जो है value मिल जाएगी then what is the value of the V by I which is called as the impedance of this circuit तो V by I आपको जो है देख सकते हैं V by I is equal to Z impedance हो गया that will be equal to J omega L कितना आ गया? J omega L plus 1 by J omega C और plus या फिर आप जो minus कर लिजे R by J omega C और plus R आ गया ठीक है? यह आपको जो formation हो गया this is called as the impedance of this circuit ठीक है? अब यहां पर ध्यान दीजेगा मुझको यहां पर जो है R plus एक बाद बताईगे अगर मुझको पता है कि RLC circuit हम यूज़ कर रहे हैं तो उसका जो impedance आता है R plus J times of omega L minus of 1 by omega C तो मुझको उससे standard वाले equation में जो transfer करना है तो यहां पर हम देख सकते हैं कि मेरा जो impedance आया है वो तो मेरा यह आ गया है तो आप मुझको यह बताईए कि अब मैं यहां पर जो क्या कर सकता हूँ तो impedance will be equal to कितना हो जाएगा? ध्यान दीजेगा R तो आपका हो गया R plus R तो यह आपका constant value होगी That is a different case अब मैं यहां पर J को common करूँगा तो जब मैं यहां पर J को common कर रहा हूँ तो क्या आ रहा है? omega L आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है यह J उपर जाएगा तो क्या हो जाएगा? minus J हो जाएगा मतलब minus of 1 by omega C और यह J उपर जाएगा तो minus हो जाएगा मतलब plus हो जाएगा तो plus 0.04 into R by omega C ठीक है? बात clear है? तो यहां से मुझको जो है basically find out करना है यह हमारी standard equation के form में नहीं है इसको मुझे standard equation के form में जो convert करना है ठीक है? कैसे करेंगे? देखेगा तो Z is equal to कितना हो गया? R plus J times of कितना हो गया? omega L हो गया और यहां से आप omega C को common कर लेजे वैसे भी ठीक है? आप यहां पर omega C को कर आप जो common करते हैं तो फिर क्या जाएगा? मतलब आपने LCM ले लिया तो कितना जाएगा? 1 plus 0.04 into R ठीक है? यह आपको जो मिल गया ठीक है? I hope it is clear to you और बहुत ही simple है कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए यहां पर plus उधर जो है minus B कर सकते हैं कोई problem नहीं आएगा एक काम कर इसको आप जो minus C कर लीजे ठीक है? वो better रहेगा नहीं तो आपको आगे चले confusion होगा ठीक है? क्योंकि आप जो है ठीक है? यह आपको जो ब्रैकेट में लगा दिया ठीक है? बात clear है तो यहां से आप जो देख सकते हैं कि Z is equal to कितना होगा R plus J times of omega L minus of एक term आया है upon omega C ठीक है? Now बहुत देख समझेगा अगर मैं इसको जो comparison करूँ with the help of the standard equation तो Z is equal to क्या होता है R plus J times of omega L minus of 1 by omega C होता here is what if you compare this equation with this equation you can easily determine that R is there R is also there J is there J is also there omega L is there omega L is also there and in this case omega C is there omega C is there and here some term 1 is there and here some term 1 minus of 0.04 is there now it means that they are not equivalent then what we have to do just see it watch it देखेगा यहाँ पर क्या हो गया आपके पास यहाँ पर caption C था omega तो आपका जो same है omega को मैं यहाँ पर disturb नहीं कर रहा हूँ इस वाले factor को मैं जो C dash बोल रहा हूँ because of the presence of the dependent source आपका capacitance की value change हो रही है और किसी में आपका वरिशन नहीं आ रहा है ठीक है ना clear है तो यहाँ पर देखेगा मैं यहाँ पर इसको लिख रहा हूँ Z is equal to R plus J times of omega L minus of 1 by omega C dash what is C dash C dash can be written as C upon 1 minus of 1 minus of 0.04 R ठीक है C dash आपको जो कितना मिल गया C dash is equal to आपको जो मिल गया यहाँ पर 1 minus of 1 नहीं minus मतब जो है C upon आप कर दीजे वो better है C dash is equal to क्या होगा C upon 1 minus of 0.04 R ठीक है तो यहाँ पर आपको C dash मिल गया तो अगर मैं C dash को करूंगा तो इसको यह दोनों का आपस में मैं यहाँ पर जो comparison कर सकता हूँ अगर मैंने इसको C dash से replace किया है तो ठीक है तो यहाँ पर अगर मुझको C dash की value निकल तो that will be equal to C 1 minus of 0.04 into R हो गया ठीक है अच्छा now we have the value of the R also we have the value of the resistance also we have the value of the capacitance also can we determine the value of the C dash C dash की value को find out करेंगे बहुत ध्याँ से देखेगा ठीक है तो यहाँ पर क्या आगया C dash सापको जो कितना मिल जाएगा that will be equal to C upon कितना होगा 0.1 into 10 के power minus of 6 divide by 1 minus of 0.04 into R is what R is 20 sir बहुत अच्छी बात है then what is the value of the C dash C dash सापको जो मिल जाएगा 0.5 microfarad C dash is equal to 0.5 microfarad ठीक है यहाँ पर आपको जो C dash की value मिल जाएगा ठीक है अब यहाँ पर क्या है पूछा है what is the value of the omega 0 what is the value of the omega 0 we know that the value of the omega 0 that is called as the resonant frequency will be equal to कितना होता है 1 by under root of L into C but in this case you have C dash in this case you have C dash then we will replace it with the C dash ठीक है because of the presence of the dependent source यही सब आपका जो change हो रहा है तो 1 by under root of L L you know that कितना है 0.1 है sir बहुत अच्छी बात है what is the C dash 0.5 into 10 के power minus of 6 ठीक है तो omega 0 आपको यहाँ से मिल जाएगा और omega 0 आपको यहाँ पर basically कितना मिल रहा है omega 0 will be equal to 4,4 आप यहाँ पर solve कर लेंगे देख लिजेगा 4,4 7,2.13 ठीक है 7,2.13 radian per second ठीक है radian per second radian per second because it is the omega 0 तो omega 0 आपको कुझ है मिल गया now you have to determine the value of the quality factor it is the it is a series क्या है यह आपका जो है series RLC circuit है इसका मतलब इसका जो quality factor quality factor था वो क्या था omega 0 into L by R you know that what is the value of the omega 0 that is equal to 4 4,7,2.13 divided by R is equal to कितना हो गया 20 हो गया and what is the L L is given as 0.1 you can easily find out the value of the quality factor which will be equal to 22.36 आ रहा है आप solve कर लें कोई दिक्कत नहीं है 22.36 आ जाएगा ठीक है तो quality factor आप यहां से निकाल सकते हैं next देखेगा next हमको यहां पर जो क्या find out करना है quality factor भी आगया omega 0 भी आगया Z impedance भी आप यहां पर निकाल सकते हैं delta omega that is called as the bandwidth तो bandwidth अकर आपको सबसे जो पूछा हुआ है तो आप मुझको यह बताई what is the bandwidth of the series RLC circuit the bandwidth of the series RLC circuit is equal to L by R और R by L क्या होता है L by R is called as the time quotient of the series RLC circuit and R by L is called as the bandwidth of the series RLC circuit it means that we can determine the bandwidth with the formula of R by L ठीक है you know the value of the resistance that is equal to 20 ohm you also know that the value of the inductance that is equal to 0.1 henry it means that the value of the bandwidth that will be equal to 200 ठीक है तो यहां से आपको जो bandwidth की value भी आपको जो मिल जाएगी च्छा bandwidth आपको जो किस में होता है radian per second में होगा omega है तो यह भी आपको जो radian per second में होता है ठीक है because it is the inverse of the time constant and time constant का आपको जो second होता है उसका inverse क्या होगा frequency होगी बट यह आपको जो आप bandwidth निकालना है यह आप किस में निकालते है radian per second में निकालते है अगर आपको frequency में निकालना है तो आप इसको जो divide by 2 pi कर देंगे तो वहाँ से आप कुछ है hertz में आजाएगी ठीक है अच्छा question है question number 2 find resonance frequency यहाँ से आपको जो पूछा हुआ कि resonance frequency आपको जो कितना ही मिलेगी तो जब भी ऐसे questions exam में circuit में वाले वाले पूछे आते हैं तो हमेशा आपको या तो impedance या तो admittance निकालना है और उसके imaginary part को equal to zero करना है दिमाग में एक तम बेठा लिए जब भी पूछेगा जब भी पूछेगा आपको जो impedance या फिर admittance मतलब क्या है आपके पास series circuit हो या फिर parallel circuit हो in that case you have to find out the value of the imaginary part and equate the imaginary part to zero to find out the value of the resonant frequency please इस बात को अपने दिमाग में as it is रखिए ठीक है अब दिखेगा यहाँ पर ध्यान दिजेगा यहाँ पर क्या है आपको जो resonance frequency निकालनी है तो यहाँ पर resonance frequency आप यहाँ पर कैसे निकालेंगे देखेगा first of all मुझे इसका impedance निकालना पड़ेगा फिर इसका impedance निकालना पड़ेगा then we will add the impedance of both the circuits to find out the impedance of the overall circuit ठीक है तो यहाँ पर देखेगा इसका जो impedance होगा that is called as the मैं इसको जो लिकरा हूँ z1 तो z1 will be equal to कितना हो जाएगा ध्यान दिजेगा 1 into यह आपका जो parallel में है तो 1 into कितना होगा j omega l तो j into 1 हो गया upon 1 plus j into 1 तो कितना हो गया j upon 1 plus j ठीक है omega l j omega l अच्छा omega को भी मैं यहाँ पर छोड़ दिया हूँ क्या हाँ ठीक है तो j into omega होगा resident frequency हम कुछ निकाल नहीं तो क्या होगा j omega upon 1 plus j omega ठीक है clear है तो यह आपका जो first part हो गया अच्छा अब एक बात मुझको यह बताईगी अगर मुझको इसके बारें बात करना है कि इसका यहाँ पर जोग कितना आएगा तो इसको भी हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं what is the value of the z2 z2 will be equal to यहाँ पर कौन है resistance के पहले में आपका जोगा है capacitance है तो क्या हो गया 2 into 2 into 1 by j omega c तो j into omega into c divide by 2 plus 1 by j omega 2 ठीक है r1 into r2 divide by r1 plus r2 ठीक है ना बात क्लियर है अब देखेगा यहाँ पर आपको जोग क्या मिल जाएगा यहाँ पर आपको जोग 2 divide by कितना हो जाएगा 2 into 2 कितना हो गया 4 into j omega plus 1 ठीक है बाकि j omega 2 j omega 2 अपस में cancel out हो जाएगा ठीक है तो यहाँ से आपको जोग है 2 चीज़े मिल गई अब अगर मैं आपसे पूछता हूँ what is the equivalent impedance तो आप यहाँ पर z equivalent की value क्या बोलेंगे that is equal to z1 plus z2 होगा sir और that will be equal to j omega divide by 1 plus j omega और plus कितना हो गया 2 upon 1 plus 4 into j into omega ठीक है अब मुझे यहाँ पर z equivalent की value मिल चुकिए ठीक है अब मैं इसको जो rest slice करूँगा ध्यान देगा जब भी ऐसा होगा तो आपको जो rest slice करना ही पड़ेगा तभी आप वहाँ पर imaginary और real को अलग कर सकते है इस बात को अपने दिमाग में रखिएगा ठीक है तो यहाँ पर दखीगा z equivalent will be equal to कितना होगा j omega into 1 minus of j omega divide by 1 plus omega का square हो गया ठीक है यहाँ पर कितना होजएगा 2 into 1 minus of 4 into j into omega divide by 1 plus 16 into omega square हो जाएगा ठीक है clear है तो यहाँ से मुझको जो है z equivalent की value जो है मिल गई है in terms of the j omega आप यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है ना अच्छा अब मुझको इसके imaginary part को 0 करना है imaginary part उपर भी आ रहा है और उसमें भी आ रहा है तो imaginary part को हमको यहाँ पर equal to 0 करना है अब मुझको आप यह बताईए what is the imaginary part अगर मैं imaginary part के बारे बात करता हूँ तो कितना होगा पहले आप यह बताईए तो बहुत ही easily हम लोग यहाँ पर determine कर सकते हैं first जब मैं multiply करूँगा तो आपका imaginary part आएगा second वालता को real आएगा तो इसका मतलब मैं सिर्फ imaginary वाले को ले रहा हूँ imaginary equal to imaginary part of the z equivalent is equal to 0 ठीक है बात क्लियर है तो यहाँ पर देखिएगा first वाले में क्या आगया omega upon 1 plus omega square आपका imaginary part यहाँ पर बचेगा ठीक है बात क्लियर है यहाँ पर क्या होजएगा और next वाले क्या होगा because of the presence of the j square that is equal to minus 1 वापका real में करवाट हो जागा तो उसको आपर छोड़ सकते है next में first जो आपका part आगा वापका real है का next में आपका क्या है minus of 8 upon 8 minus of कितना है गा minus of 8 into omega divided by 1 plus 16 into omega square that is equal to 0 ठीक है तो अगर मैंने जो दोनों को subtract करेए equal to 0 करते है then we can easily determine the value of the omega that is called as a resonant frequency कितना हो जागा देखेगा यहाँ पर कितना हो जागा omega into 1 plus 16 into omega square यहाँ से हम लोग को LCM की value को find out करना पड़ेगा तो यहाँ पर देखेगा कितना हो जागा यह आपका कितना हागया omega into 1 plus 16 into omega square ठीक है और minus of 8 into 1 plus omega square into omega that is equal to 0 ठीक है clear है तो यहाँ से हम लोग को omega की value को find out करना है और यहाँ से हम लोग omega की value को find out कर सकते हैं कैसे होगा यहाँ पर देखेगा omega plus 16 into omega का cube हो गया minus of 8 minus of 8 into omega का cube हो गया और यहाँ पर क्या जएगा omega जएगा that is equal to 0 तो कितना आ गया 8 omega cube ध्यान देजेगा 8 omega cube और यहाँ पर कितना हो गया minus of 7 of omega that is equal to 0 तो 8 omega cube is equal to कितना आ गया 7 into omega आ गया तो यहाँ से हम देख सकते हैं omega square is equal to कितना आ गया 7 by 8 आ गया ठीक है बहुत ध्यान से समझेगा omega is equal to 7 by 8 आ गया अगर omega is equal to 7 by 8 मिल गया है then you can easily determine the omega that is equal to under root of 7 by 8 radian per second this is called as the resonance frequency ठीक है बहुत ही simple question था, ऐसे question में हमीशा ऐसे ही आपको deal करना है, जैसे मैंने आपको बताया है, क्योंकि ऐसे question एकज़ा में बहुत बार पूछे गया है, circuit वाले, और circuit वाले question में आपको हमीशा ध्यान रखेगा, series में अगर है, तो वहाँ पर impedance के imaginary part को आप zero करेंगे, अगर parallel में corrected है, तो उसके admittance के imaginary part को आप zero करेंगे, to find out the value of the resonate frequency omega, I hope it is clear to you, ठीक है, इसके बाद देखते हैं हमारा जो next question है, first, second question है आपको complete हो गया है, अब third question देखते हैं, this is called as the question number three, ठीक है, resonance के बारे में हम लोग जो बात करें, तो यह हमारा जो next chapter चल ला है, ठीक है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेगा, two series resonate, two series resonate filters are as shown below, let the 3dB bandwidth of the filter 1 be B1 and that of the filter 2, it is B2, the value of the B1 upon B2, ठीक है, यहाँ पर मेरे पास क्या है, दो circuit जो है given है, this is called as the circuit 1 and this is called as the circuit 2, क्या बोला है यहाँ पर, ध्यान दिजेगा, वो यह बोल रहा है कि जो first वाले का जो आपका bandwidth वापका B1 है, और second वाले का जो आपका bandwidth वापका B2 है, this is actually the basic diagram of a filter, ठीक है, कौन सा filter अभी tension लेने की बात नहीं है, तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, कि bandwidth का जो ratio होगा, वो आपका क्या होगा, what are changes given in the figure 1 and figure 2, you can easily determine it, देखेगा, यहाँ पर क्या C1 है, L1 है और R है, यहाँ पर क्या C2 is equal to 4 times of C1 है, L2 is equal to L1 by 4 है, और यहाँ पर भी resistance है, यहाँ पर भी resistance है, बाके सब कुछ क्या है, same है, बस value of capacitor and inductors are changed in the figure 1 and 2, ठीक है, बात clear है, अच्छा, अगर मैं यहाँ पर bandwidth के बारे में बात करता हूँ, तो series RLC circuit का bandwidth क्या होता है, R by L होता है, सर मुझे याद है, बहुत अची बात है बच्छा लोग, R by L is the bandwidth of the series RLC circuit, अगर मैं मैं से पूछता हूँ कि, what is the bandwidth of the first figure, तो bandwidth of the first figure that is equal to B1 will be equal to कितना हो जागा, R by L हो जागा, सर, what is the bandwidth of the second figure, in this case, you can easily find out that resistance is same, but the inductor is L1 by R, L1 divided by 4, L1 divided by 4, और you can say R by L2, तो इसका मलब क्या हो गए, यह आपका क्या हो जागा, L1 या फिर L1 divided by 4 हो जाएगा, तो यहाँ पर B2 आपको जो कितना मिल जागा, यह आपका B2 है, that is equal to 4 into R by L1, और आपका first क्या था, R by L1, तो अगर मैं यहाँ पर जो B1 upon B2 करता हूँ, तो B1 upon B2, अगर मैं यहाँ पर जो डिवाइट करूँगा, तो कितना जागा, 1 is to 4 आजाएगा, this is the ratio, ठीक है, तो 1 is to 4 होगा, और ऐसे भी कुशन हैं, बहुत आप पूचे कहा है, bandwidth का formula one of the important है, ठीक है ना, और मैंने बताया था, यहाँ आपका control system में भी same to same use होता है, इसलिए, यहाँ पर अगर आपको जो clear रहेगा, तो वहाँ पर भी आपको कोई problem नहीं आएगी, ठीक है ना, तो 3rd question भी आपको जो है, काफी हत्ता clear हो जोगा और पूरा समझ में आई ही जोगा हो, next question देखते हैं, this is called question number 4, ठीक है ना, यहाँ question number 4 है, क्या पूचा हुआ है, a series RLC circuit, when excited by a 10 volt sinusoidal voltage source of variable frequency, exhibit resonance at 100 hertz, ठीक है, मतलब आपको जो frequency, resonance frequency आपको जो कितनी गिवन है, 100 hertz गिवन है, ठीक है, and has a 3 dB bandwidth of 5 hertz, मतलब क्या है, bandwidth आपको जो कितनी गिवन है, 5 hertz गिवन है, the voltage across the inductor L, the voltage across the inductor L at the resonance, ठीक है ना, VL पूचा हुआ है, voltage across the inductor, जो है, क्या होगा, वो यह पूचा हुआ है, ठीक है, at the resonance, आप मुझको सबसे पहले यह बताइए, what is the voltage across the inductor, VL is equal to I into XN होगा, बिल्कुल अची बात है, and what is the current I, because it is asking about the resonance point, it means that I will be purely resistive in nature, it means that I will be equal to V by R at the point of the resonance, at the point of the resonance, the current flowing in the circuit will always be dependent upon the resistance of that circuit, it means that I will be equal to V upon R होगा, बात क्लियर है ना, बहुत धान से समझे गए चीज़ को, तो I is equal to कितना हो गया, V by R हो गया, into XN हो गया, अब यहाँ पर मैं देखता हूँ कि यहाँ पर क्या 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 गिवेन है, voltage source आपको जो VL जो गिवेन है, इसका मतलब क्या V is गिवेन है, V आपको जो कितना मिल गया, आपको जो 10 वोल्ट यहाँ पर गिवेन है, source of variable frequency यहाँ पर जो है, आपको resonance frequency आपको जो गिवेन है, कितने गिवेन है, यहाँ पर FR आप बोर सकते है, that is equal to 100 Hz मने लिख दिया है, ठीक है न, बात क्लिए रहे है, and has a 3 dB bandwidth, मतलब क्या आपको जो bandwidth यहाँ पर गिवेन है, कितने गिवेन है, 5 Hz गिवेन है, ठीक है, बात क्लिए रहे है, अब VL पूछा हुआ है, तो VL के लिए मुझको यहाँ पर जो क्या कह चाहिए, तो bandwidth का formula मुझे पता है, in case of the series circuit, we know that the formula of the bandwidth is, R by L होता है, ठीक है, R by L हो पता हूँ, यहाँ पर से हम जो इसको जो कैसे उस करेंगे, Vc, अच्छा, ओके, देखेगा, यहाँ पर, quality factor आपका जो series का होता है, वो क्या होता है, VL upon V होता है, mode of VL divided by V होता है, it means that, it means that, VL is equal to क्या हो जाए, quality factor into V हो जाएगा, we know that, we know that, quality factor is what, quality factor is the ratio of the VL upon V, और Vc upon V, in case of the series RLC circuit, that's why it is called as the voltage magnification, बात क्लियर है, जहाँ समझेगा, ठीक है, तो इसका मतलब क्या, मैं VL by V को जो बोल सकता हूँ, तो यहाँ से, मुझको जो VL की value जो निकाल नहीं है, तो VL will be equal to किता हो जाएगा, quality factor into V हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा, अब म resonant frequency को पता है, that is equal to 100 Hz यहाँ पर given है, and what is the bandwidth, that is equal to 5, कितना आ गया यहाँ पर 20 आ गया, ठीक है, तो VL will be equal to कितना हो जाएगा, 20 into V, V is the supplied voltage which is given, which is given as 10, it means that VL will be equal to कितना आ गया, 200 voltage आ गया, ठीक है, बहुत है, बहुत है simple question था, I hope it is very much clear to, और आप यहाँ पर देख भी सकते है कि supplied जो कितना है, सिर्फ 10 V है, but voltage across the inductor आपको कितना मिल रहा है, at the point of the resonance कितना मिल रहा है, इसलिए हम इसको क्या बोलते है, voltage magnification बोलते है, voltage across the capacitor और voltage across the inductor आपको source voltage से भी जादा आता है, ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखीगा, at the point of the resonance, ठीक है न, I hope it is very much clear to you, इसके बाद ऌने, next question बें.